Hello everyone, welcome to Rasoi Ambarsariya. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी स्प्रिंग रोल बनाने की रेसिपी। बताऊंगी स्प्रिंग रोल की शीट्स आपने किस तरह से बनानी है बहुत इजीली अपने घर पे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरह की बहुत सारी ईजी एंड सिंपल रेसिपीज़ देखने के लिए। सबसे पहले स्प्रिंग रोल बनाने के लिए डो प्रिपेयर करेंगे, जिसके लिए मैंने 1 कप मैदा, नमक, लाल मिर्च, अजवाइन और 2 चम्मच तेल लिया है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे मैदा के साथ। जैसे ही ये मिक्स हो जाए इसके अंदर ठंडा पानी डाल के हम इसका डो प्रिपेयर करेंगे। डो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, हार्ड सा डो आपने लगाना है। ये देखिए, 5-10 मिनट के लिए रेस्ट करें और उसके बाद इसको अच्छे से मसल लें। मसलने के बाद मैंने इसके पेड़े कर लिए हैं और अब मैं ऑयल की मदद से इसको जिस तरह से चपाती बेलते हैं उसी तरह से गोल बेल लूँगी। बहुत ईजी इन शीट्स को बनाना, क्योंकि इन शीट्स को पकाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपने आटे का डो लगाना है और गोल गोल बेल के रख लेना है इसको। पतला पतला बेलना है आपने, जिस तरह से मैंने बेला है। अब इसके अंदर नूडल्स की फिलिंग करेंगे। अगर आपने नूडल्स नहीं लगाने तो आप कोई भी वेजिटेबल्स लगा सकते हैं। नूडल्स बनाने की रेसिपी मैं आप लोगों के साथ पहले ही शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप यूट्यूब पर जाके सर्च करें noodles by rasoi ambarsariya, तब भी आपको वीडियो मिल जाएगी। इस तरह से फिलिंग करने के बाद इसे सील कर दें मैदा की स्लरी के साथ। मैदा की स्लरी बनाने के लिए मैंने 2 चम्मच मैदे, 2 चम्मच पानी लिया है, अच्छे से मिक्स किया और इसके अंदर लगा दिया। मैदे की स्लरी लगाने से स्प्रिंग रोल कभी भी ऑयल में खुलते नहीं हैं, फटते नहीं हैं। इसी तरह से सारे स्प्रिंग रोल्स को बना लें और ऑयल के अंदर इनको फ्राई करेंगे। ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, मैंने ऑयल को सिर्फ 10 मिनट के लिए गर्म किया था और मीडियम फ्लेम के ऊपर मैं इसे अब फ्राई कर रही हूँ। गोल्डन ब्राउन हो जाने के बाद इन्हें हम निकाल लेंगे। 15 मिनट इन्हें लगते हैं फ्राई होने में। किसी नैपकिन पेपर के ऊपर निकाल लें। ये बन के तैयार है, देखिए कितने अच्छे बने हैं। अब मैं इन्हें कट करके दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए, हर किसी को बहुत पसंद आएंगे। वीडियो को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की बहुत सारी रेसिपीज़ देखने के लिए, और मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you.